हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको बताऊंगा कि Laptop Mein Chrome Kaise Download Karen, यानी कि जो गूगल क्रोम ब्राउज़र है शायद आपके फ़ोन में भी होगा, तो आप इसको डाउनलोड कैसे कर सकते हो, इंस्टॉल कैसे कर सकते हो, आइए जानते हैं। तरीका एकदम सिंपल है। यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्रेस करना है अपने कीबोर्ड से window button. Window button press करने के बाद एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपके लैपटॉप में नेट चलना चाहिए, यानी कि नेट चालू होना चाहिए। तो हमारा नेट कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद विंडो बटन प्रेस करने के बाद आपको सर्च करना है इंटरनेट एक्सप्लोरर या आपको सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट एज। तो दोनों में से आप कुछ भी सर्च कर लीजिए, जैसे कि आप लिखेंगे ई डी जी ई तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज आ जाएगा, वरना आप लिखेंगे इंटरनेट एक्सप्लोरर तो ये भी आपके कंप्यूटर में मिल जाएगा, लैपटॉप में मिल जाएगा। तो माइक्रोसॉफ्ट एज या इंटरनेट एक्सप्लोरर सर्च करें और यहाँ पे इसे ओपन करें। मैं इस वाले को यूज़ करूँगा क्योंकि ये हर कंप्यूटर लैपटॉप में होता है। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर एक डब्बा सा, या यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप कहीं पे भी सर्च करें। तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ गूगल क्रोम। तो गूगल क्रोम लिखें आप सिर्फ और लिखें आप डाउनलोड। ध्यान रखिएगा आपको यही लिखना है, कुछ और नहीं लिखना है, और सर्च कर लेना है। थोड़ा सा वेट करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा नीचे की तरफ एक option Chrome web browser download Chrome today या कुछ ऐसा मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए लिखा होगा ये वाली लाइन, इस पे ध्यान रखिएगा, आपको इस पे ही क्लिक करना है और यहाँ पे इसके बाद आप ऐसे पेज पे पहुँच जाओगे। यहाँ पे आपको मिलेगा डाउनलोड क्रोम, इस पे क्लिक करें और नीचे यस या रन नीचे की तरफ करने को कहेगा, तो यहाँ पे रन पे या सेव ऑप्शन पे क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें, करीबन डेढ़ या दो मिनट का, हो सकता है आपका नेट धीरे चल रहा हो। फिर यस करने को बोलता है, यानी उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए जहाँ पे आपने डाउनलोड किया है। वरना आप दिस पीसी या माई कंप्यूटर ओपन करोगे तो यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर में वो आ जाएगा, ध्यान रखिएगा। तो आप इसको यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो ये डाउनलोड हो रहा है, इसको इंस्टॉल कर लीजिए डबल क्लिक करके सेटअप को। और यहाँ पर हमारा गूगल क्रोम डाउनलोड हो चुका है, यहाँ पे आइकन आ चुका है और यहाँ पे वो हमारी लिस्ट में भी आ चुका है। मैं चेक करा देता हूँ आपको, तो आप देख सकते हैं। और ऐसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी गूगल क्रोम की। तो शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।